गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स बच्चों, हम आज देखते हैं एक नया चैप्टर वैदिक गणित। वैदिक गणित क्या है और इसे क्यों पढ़ना चाहिए, इसके क्या उद्देश्य हैं, यह भी हमें देखना होगा। वैदिक गणित गणनाओं को बहुत ही सरल बनाता है और गणित के अध्ययन में आपकी रुचि बढ़ा देता है, इसलिए हम वैदिक गणित पढ़ेंगे। संपूर्ण सृष्टि का आधार है वेद व वैदिक ज्ञान। अर्जुन के अण्वास्त्र से लेकर आज के मिसाइल तक का ज्ञान वेदों में समाया हुआ है। वैदिक गणित कोई बहुत कठिन विषय नहीं है, ये कुछ सूत्र मात्र हैं जिनसे हम गणनाओं को बहुत सरल बना सकते हैं। तो हम देखें कि कौन-कौन से सूत्र है इसके अंतर्गत। इस अध्याय में हम पढ़ेंगे निखिलम नवतः चरमम दशतः। घबराने की ज़रूरत नहीं है, नाम कुछ कठिन लग सकते हैं संस्कृत में होने के कारण, परंतु जब आप इन्हें करेंगे आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगा। और हम देखते हैं परंपरागत विधि व वैदिक विधि दोनों की तुलना करते हैं, यानी कि हम जो ट्रेडिशनली अभी कैलकुलेशंस कर रहे हैं और वैदिक विधि से कैलकुलेशन करेंगे तो दोनों में क्या अंतर है, वैदिक गणित गणनाओं को कैसे सरल करता है, हम प्रैक्टिकली करके देखने वाले हैं। हम करेंगे एकाधिकेन पूर्वेण से योग संक्रिया, एकाधिकेन पूर्वेण से गुणन संक्रिया, एक न्यूनेन पूर्वेण से भी हम गुणन संक्रिया करेंगे। इसके अलावा हम वर्ग ज्ञात करने की सरल विधियाँ देखेंगे, कैसे चुटकियों में हम स्क्वायर फाइंड आउट कर सकते हैं। निखिलम सूत्र से गुणनफल और भागफल दोनों ज्ञात करके देखेंगे हम। ऊर्ध्व तिर्यकभ्याम, यह सूत्र शायद बोलने में कठिन हो सकता है, पर जब आप करेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। हम देखते हैं बोधायन प्रमेय, जिसे आप पाइथागोरस थ्योरम के नाम से भी जानते हैं। इस प्रमेय से कर्ण का मान कैसे ज्ञात किया जा सकता है, इसकी कुछ सरल विधियाँ हम देखेंगे। अंक नौ कितना चमत्कारी अंक है, ये किस तरह से गणनाओं में हेल्प करता है, ये भी हम देखने वाले हैं। और एक सूत्र हम देखेंगे लोपन स्थापनाभ्याम, ये क्या है, किस तरह से लोपित कर सकते हैं और किस तरह से स्थापित कर सकते हैं, ये भी हम देखेंगे। तो एक बार और बताऊं मैं आपको, थोड़ा सा कंसंट्रेट कीजिए, वैदिक गणित बहुत ही सरल है। जब आप इन सूत्रों पर कमांड करेंगे तो आपकी कैलकुलेशंस चुटकियों में बिना पेंसिल के, बिना नोटबुक के बड़े आसानी से हो जाएंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हमारा पहला सूत्र एकाधिकेन पूर्वेण से गुणन संक्रिया।
यह सूत्र तभी लागू होता है जब चरमम अंकों का योग 10 अथवा 10 की घात हो और निखिलम अंक समान हो। परंतु इससे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि चरमम अंक क्या है, निखिलम अंक क्या है। देखिए, हम दो संख्याएँ लेते हैं। मैंने लिए 84, 86। यहाँ पर आप चरमम अंक यानी कि यूनिट्स प्लेस के जो अंक हैं, डिजिट्स है, इन्हें देखिए। यहाँ पर यूनिट्स प्लेस में फोर हैं और यहाँ पर यूनिट्स प्लेस में सिक्स है। यूनिट्स प्लेस के इन अंकों को हम चरमम अंक कहते हैं। और चरमम अंक कैसे होने चाहिए? इनका योग 10 या 10 की घात हो। चार और छः का योग यानी कि total four plus six ten होता है, अर्थात यहाँ पर यह नियम लागू होता है। परंतु इस नियम के लिए एक और बात भी है जो कि निखिलम अंक समान होना आवश्यक है। तो ये जो चरमम अंक को छोड़ करके जो दूसरा टेंस प्लेस का अंक है, ये निखिलम अंक कहलाता है और ये समान होना ज़रूरी है। एट और एट यानी कि एटी फोर, एटी सिक्स। आप इसी तरह से सेवेंटी थ्री, सेवेंटी सेवन को ले सकते हैं क्योंकि थ्री प्लस सेवन टेन होता है और सेवन कॉमन है। सिक्सटी फोर, सिक्सटी सिक्स इस तरह से आप ले सकते हैं। सिक्सटी टू, सिक्सटी एट। आपको देखना है कि ये एकाधिकेन पूर्वेण गुणन संक्रिया लागू करने से पहले यूनिट्स प्लेस के जो अंक हैं उनका टोटल टेन होना चाहिए और टेंस प्लेस के अंक एक समान होने चाहिए। तो चलिए, अगर ये हैं तो हमारा आंसर कैसे आएगा, हमारा कैलकुलेशन कैसे होगा? इसके लिए लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों को देखेंगे हम। वाम पक्ष यानी कि लेफ्ट हैंड साइड में निखिलम अंक यानी कि यह गुणा निखिलम अंक का एक अधिक यानी कि एक अधिक यानी कि नाइन हो गया। और उसी तरह से दक्षिण पक्ष में हमें लिखना होता है यानी कि राइट हैंड साइड में हमें लिखना होता है चरमम अंकों का गुणनफल यानी कि चरमम अंक यानी कि यूनिट्स प्लेस के जो अंक है इनका गुणनफल यानी कि प्रोडक्ट। तो चलिए हम देखते हैं कि ये लागू हो रहा है या नहीं। यस, हो रहा है। चरमम अंकों का योग यानी कि फोर प्लस सिक्स टेन है, राइट, और निखिलम अंक समान है एट, इसलिए हम आगे बढ़ेंगे। और वाम पक्ष यानी कि लेफ्ट हैंड साइड में हम लिख रहे हैं निखिलम अंक यानी कि एट गुणा निखिलम अंक का एकाधिक यानी कि एट प्लस वन। तो ये हो गया eight into nine seventy two हमारा लेफ्ट हैंड साइड वाम पक्ष। अब चलते हैं राइट हैंड साइड दक्षिण पक्ष की ओर, जिसमें हमें लिखना है दोनों चरमम अंकों का गुणा प्रोडक्ट फोर इंटू सिक्स जो बनता है ट्वेंटी फोर। और इस तरह से हमारा जो फाइनल आंसर होगा वो होगा seven two two four. That's it, very simple.
एकाधिकेन पूर्वेण से गुणन संक्रिया। इस बार हम संख्याएँ कुछ बदलते हैं, कुछ इस तरह से लेते हैं। इससे पहले हमने पूर्ण संख्याएँ ली थी, होल नंबर्स लिए थे। अब हम दशमलव संख्याएँ ले रहे हैं, डेसिमल्स ले रहे हैं। नियम वही है, चरम अंकों का योग 10 या 10 की घात होना चाहिए और निखिलम अंक समान होना चाहिए, यही नियम। और वाम पक्ष में निखिलम अंक गुणा निखिलम अंक का एकाधिक और दक्षिण पक्ष में चरमम अंकों का गुणनफल। आइए देखते हैं कैसे। चरमम अंकों का योग पॉइंट सेवन पॉइंट थ्री, इन दोनों को हम जोड़ते हैं तो हमें एक मिलता है, जो कि दस की घात है। दस की घात ज़ीरो बराबर एक होता है, इसलिए ये पहला नियम तो यहाँ पर लागू हो रहा है, चरमम अंकों का योग दस या दस की घात हो। दूसरा नियम क्या है कि निखिलम अंक समान हो, निखिलम अंक चार और चार समान है, इसलिए यहाँ पर हम एकाधिकेन पूर्वेण से गुणन संक्रिया संपन्न कर सकते हैं। कैसे करेंगे? वाम पक्ष में लेंगे निखिलम अंक गुणा उसका एकाधिक, निखिलम अंक चार गुणा चार का एकाधिक यानी कि चार plus one, four plus one, जो कि बनता है फोर इंटू फाइव यानी कि ट्वेंटी। अब हम दक्षिण पक्ष की ओर चलते हैं, जहाँ पर हमें चरमम अंकों का गुणनफल चाहिए। चरमम अंक क्या है? Point seven, point three. Point seven और पॉइंट थ्री को अगर हम गुणा करते हैं तो हमें मिलता है पॉइंट टू वन, और इस तरह से हमारा जो फाइनल आंसर होगा वो होगा ट्वेंटी पॉइंट टू वन।
चलिए इसी सूत्र से एक और एग्जाम्पल भी हम ले लेते हैं, एकाधिकेन पूर्वेण से गुणन संक्रिया। एक बार सूत्र याद दिलाने के लिए फिर से लिखा जा रहा है और हम नंबर्स लेते हैं 5.4 इंटू फाइव पॉइंट सिक्स, फिर से हमने डेसिमल्स में लिया है, और चरम अंकों का योग 0.4 और 0.6 ये होता है 1 जो कि 10 की घात है, और निखिलम अंक यानी कि 5 जो कि समान है, इसलिए ये सूत्र लागू होगा। और इसके अनुसार वाम पक्ष लेफ्ट हैंड साइड में निखिलम अंक मल्टीप्लाइड बाय उसका एक अधिक फाइव इंटू सिक्स जो कि थर्टी होगा, और राइट हैंड साइड में point four into point six जो कि होगा पॉइंट टू फोर, और हमारा फाइनल प्रोडक्ट होगा थर्टी पॉइंट टू फोर। दो तीन एग्जाम्पल्स हमने कर लिए हैं, अब इसको आप प्रैक्टिस करेंगे तो मास्टरी आ जाएगी। आगे बढ़ते हैं हम। सूत्र एक न्यूनेन पूर्वेण से गुणन संक्रिया। अभी हमने किया था एकाधिकेन यानी कि एक अधिक, अब यहाँ पर एक न्यूनेन पूर्वेण।
और ये सूत्र कब लागू होता है? जब गुण्य व गुणक में अंकों की संख्या समान हो और गुणक का प्रत्येक अंक नौ हो। गुण्य क्या है, गुणक क्या है, ये भी देखना होगा। ये हमने दो संख्याएं ली है। यहाँ पर देखिए गुणक यानी जिससे गुणा किया जा रहा है, ये हो गया 99। गुण्य यानी जिसे गुणा किया जा रहा है, जिसको हम गुणा करते हैं वो गुण्य होता है और जिससे हम गुणा करते हैं वो गुणक होता है। ये गुण्य और ये गुणक। 46 मल्टीप्लाइड बाय 99, 46 मल्टीप्लाई किया जा रहा है इसलिए गुण्य है, और बाय 99, 99 से गुणा किया जा रहा है इसलिए ये गुणक है। और इसका सूत्र है वाम पक्ष यानी कि लेफ्ट हैंड साइड में हम लिखते हैं गुण्य माइनस वन यानी कि 46 माइनस वन। यह हो गया हमारा कंप्लीट लेफ्ट हैंड साइड, हम यहाँ लिख लेते हैं। इसके बाद हम चलते हैं दक्षिण पक्ष यानी कि राइट हैंड साइड। इसमें होगा गुणक माइनस वाम पक्ष, वाम पक्ष यानी कि लेफ्ट हैंड साइड। तो गुणक क्या है 99 और इसमें से हमें माइनस क्या करना है लेफ्ट हैंड साइड यानी कि ये 45। तो गुणक हो गया 99 माइनस वाम पक्ष हो गया 45, तो ये हो गया 54 और ये बन जाएगा हमारा दक्षिण पक्ष। एक बार फिर से समझिए, दक्षिण पक्ष को लाने के लिए हमें गुणक में से पूरे वाम पक्ष को यानी कि लेफ्ट हैंड साइड को माइनस करना है। इसलिए सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड निकाल लेना ज़रूरी हो जाता है। लेफ्ट हैंड साइड हमने कैसे निकाला है? गुण्य यानी कि जिसको गुणा किया जा रहा है, डिविडेंड जिसको आप कह सकते हो, इसमें से हमने केवल वन माइनस किया है। बहुत ही सिंपल है। ये गुण्य में से एक माइनस करके ये आ गया हमारा लेफ्ट हैंड साइड, और इस लेफ्ट हैंड साइड को हमें किसमें से माइनस करना है? गुणक में से, 99 में से। तो हमें क्या मिलेगा? राइट हैंड साइड, दक्षिण पक्ष। तो दक्षिण पक्ष देखिए 99 माइनस फोर्टी फाइव फिफ्टी फोर, ये 54 को हमें केवल यहाँ पर नीचे लिखना है। बहुत ही सिंपल है। कब लागू होगा? जब गुण्य और गुणक दोनों में अंक समान होने चाहिए। ये टू डिजिट नंबर है, ये भी टू डिजिट नंबर है। अगर ये थ्री डिजिट होता तो ये पर ये हो जाता 999, थ्री डिजिट हो जाता, क्योंकि गुणक तो हमेशा नाइन से ही बनना चाहिए, चाहे एक नाइन हो या दो हो या तीन हो या चार हो, और जितने इधर नाइन्स हैं उतने ही यहाँ पर अंक होने चाहिए। तो लेफ्ट हैंड साइड के लिए हम केवल डिविडेंड में से वन को माइनस करेंगे और सीधा सीधा उतारेंगे, और राइट हैंड साइड के लिए 99 में से इसमें से वन माइनस करने के बाद जो बच रहा है वाम पक्ष उसको उतारेंगे। That's all, very simple.
हमारा फाइनल आंसर हो गया फोर फाइव फाइव फोर। चलिए हम अपने अगले स्लाइड में देखते हैं वही सूत्र एक न्यूनियन पूर्वेण से गुणन संक्रिया, परंतु यहाँ पर कंडीशन अलग है। यहाँ हम देख रहे हैं गुण्य में अंकों की संख्या अधिक हो गुणक के अंकों की संख्या के मुकाबले। अभी इससे पहले हमने देखा था कि गुण्य और गुणक यानी कि डिविडेंड और डिवाइजर दोनों में अंकों की संख्या समान होने पर ही वो फॉर्मूला लागू हो सकता था, पर यह फॉर्मूला दूसरा है और यहाँ पर शर्त भी दूसरी है। यहाँ पर क्या है, गुण्य में यानी कि डिविडेंड में अंकों की संख्या अधिक है, जबकि गुणक में यानी कि डिवाइजर में अंकों की संख्या कम है। परंतु गुणक के अंक हमेशा नौ होना ये तो ज़रूरी है। गुणक में जितने भी अंक हो, चाहे एक हो या दो हो या तीन हो या कितनी हो, वो सारे नौ ही होने चाहिए। पहले ऐसे हम नंबर्स लेते हैं जहाँ पर गुण्य में अंकों की संख्या अधिक हो और गुणक में अंकों की संख्या कम हो। 852 इंटू नाइन्टी नाइन हमने देखा कि गुण्य में तीन अंक है और गुणक में केवल दो अंक है और दोनों ही अंक नौ होना यह तो अनिवार्य है। इसमें क्या फॉर्मूला लगता है ये देखते हैं हम। गुण्य माइनस वन, और ये बटा नहीं है, डिवाइड नहीं करना है, केवल लिखना है, और गुणक, इसमें से हमें माइनस करना है गुण्य माइनस एक। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, गुण्य यानी कि 852 माइनस वन। तो फ्रेंड्स हम चलते हैं एक न्यूनियन पूर्वेण से गुणन संक्रिया। यहाँ पर कुछ डिफरेंस है, यहाँ पर गुण्य यानी कि डिविडेंड में अंकों की संख्या अधिक है, किसके मुकाबले, गुणक यानी कि डिवाइजर के मुकाबले। और यह तो है कि गुणक में हमेशा अंक सारे नौ ही होने चाहिए। तो चलिए पहले हम ऐसे संख्याएं तो लेते हैं जहाँ पर गुण्य में अंक अधिक है। यह गुण्य है आठ सौ बावन, तीन अंक की संख्या है, और ये गुणक है 99, दो अंक की संख्या है। तो ऐसे केस में जहाँ पर गुण्य में अंक अधिक है तो क्या फॉर्मूला लगता है, चलिए देखते हैं। पहला हम देख रहे हैं गुण्य माइनस वन यानी कि 852 माइनस वन, फिर गुणक, और इसमें से हमें माइनस करना है गुण्य माइनस वन यानी कि 852 माइनस वन। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, जब हम करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। यह हो गया गुण्य माइनस वन यानी कि 852 माइनस वन और गुणक यहाँ पर 99। तो देखिए 852 माइनस वन कितना हुआ, 851 और 99 यहाँ पर लिख लिया है।
अब इसमें से हमें क्या माइनस करना है? गुण्य माइनस वन यानी कि eight five two minus one minus करेंगे एट फाइव वन क्योंकि eight five two minus one हो गया एट फाइव वन। अब ये माइनस करने के बाद हमें क्या मिल रहा है? एट फोर थ्री फोर एट। ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। इसको हम कैलकुलेटर पे चेक कर सकते हैं। Eight five two multiplied by ninety nine, यह होगा एट फोर थ्री फोर एट। यहाँ पर left hand side right hand side वाली बात नहीं है, पूरा एक साथ ही लिखा जा रहा है। गुण्य माइनस वन और आगे गुणक के अंक माइनस गुण्य माइनस वन। आपको क्या याद रखना है? गुण्य माइनस वन याद रखना है और गुणक तो उतारना ही है और इसमें से गुण्य माइनस वन को माइनस करना है। तो गुण्य माइनस वन यानी कि eight five two minus one eight five one हो गया, जो हमने यहाँ केवल उतारा है और आगे गुणक के दोनों अंक उतार लिए हैं और इसमें से हमने फिर से इसी गुण्य माइनस वन को यानी कि एट फाइव वन को सब्ट्रैक्ट किया है, माइनस किया है, घटाया है और ये हमारा फाइनल आंसर हो चुका है।
अच्छा बच्चों, फिर मिलेंगे हम Vaidik Maths पार्ट टू में, जहाँ पर हम कुछ और कैलकुलेशंस को इजी करने का प्रयास करेंगे। Till then, bye bye.